व्योमोलोजी के नए एपिसोड में आपका स्वागत है। अमारी धारणा में क्रान तीला दी। 1905 में उन्होंने सदियों पुरानी न्यूटोनियन भौतिकी को चुनौती देते हुए सापेक्षता का विशेश सिध्धान प्रस्तुत किया। एक ऐसी दुनिया की कल्पना करे जहां समय सापेक्ष है और गुरुत्वाकर्शन अंतरिक्ष को ही मोर देता है। प्रसिद्ध ट्विन पैराडॉक्स को लें, जहां प्रकाश की गती से यात्रा करने वाले जुर्वा इंसान के लिए समय का विस्तार होता है। जब अंतरिक्ष यात्रा कर रहे जुर्वा बच्चा वापस आता है, तो उन्हें पता चलता है कि प्रित्वी पर रह गए उनके जुर्वा की उम्र अधिक हो गई है। ये दिमाग को घुमा देने वाला है। आइंस्टीन के सापिक्षता के सामान्य सिध्धान्त, जो 1915 में पेश किया गया था, ने गुरुत्वाकर्शन को अंतरिक्ष समय के विरूपन के रूप में वर्नित किया। इसका ब्रह्मान की संरचना पर गहरा प्रभाव पढ़ा। सामान्य सापिक्षता के एक प्रभाव, बुरुत्वाकर्शन लेंसिन की 1919 में सूर्य ग्रहन के दोरान पुष्टी की गई थी। सूर्य के चारों और तारों के प्रकाश के जुकाव ने आइंस्टीन के सिध्धान्त के लिए प्रायोबिक साक्षे प्रदान किये। सम्भवतर दुनिया का सबसे प्रसिद समीकरण, A equals MC squared, द्रव्यमान और उर्जा की समानता दर्शाता है। ये समीकरण परमानू प्रतिक्रियाओं को रिखाकित करता है, जिसमें शक्तिशाली तारे और विनाशकारी परमानू बंशामिल है। परमानू प्रतिक्रियाओं में जारी उर्जा द्रव्यमान के उर्जा में परिवर्तित होने का प्रत्यक्ष परिनाम है, जैसा कि आइंस्टीन के अभूत पूर्व सूत्र द्वारा भविश्यवानी की गई थी। आइंस्टीन की भविशवानिया ब्लैक होल के रहस्यमय दाइरे तक फैली हुई थी तीव्ड गुरुत्वाकर्शन क्षेत्र जहां से प्रकाश भी नहीं बच सकता इवेंट होराइजन की अवधारना आइंस्टीन के समीकरणों से उभरा है जिसका अर्थ है कि ब्लैक होल के सीमा पर जाकर कोई वापस नहीं आ सकता इस सीमा को पार करने वाली किसी भी चीज़ को गुरुत्वाकर्शन द्वारा निगर लिया जानाते है आईए ब्लैक होल की गूंज और अनों के गतिशीर्ता की आकरशक दुनिया के बारे में जाने हाल के अध्यरेनों से पता चलता है कि ब्लैक होल पूरी तरह से शांत नहीं हो सकते हैं ब्लैक होल की गूंज का विचार इन रहस्यम में ब्रहांदिय घटनाओं के बारे में हमारी समझ को चुनौती देता है ब्राउनियन गती एक तरल पदार्थ में कनों की यादरच शिक गती पर आइनस्टीन के काम ने परमानों के अस्तित्व के लिए महत्वपूर्ण सबूत प्रदान किये इसने सुक्षम जगत के बारे में हमारी आधुनिक समझ की नीव रखी जैसे ही हम अपने ब्रमान्डिय अन्वेशन को आइनस्टीन की खोजों में समेटते हैं हम ब्रमान्ड के बारे में हमारी समझ पर उनके सिध्धानतों के व्यापक प्रभाव से आश्चरे चकित हो जाते हैं स्पेस्टाइम के ताने बाने से लेकर ब्लैक होल की गूंज तक आइनस्टीन की विरासत वैग्यानिकों और सपने देखने वालों की पीडियों को समान रूप से प्रिरित करती रहती है तब तक उत्सुक रहें अपने विचार हमें टिपपनियों में बताएं और देखते रहें व्योमोलोजी धन्यवाद